नमस्कार, आज के कार्यक्रम में आपका स्वागत है। मैं हूं डीआर गौतम। आज बात करेंगे मोबाइल फोन की। मोबाइल फोन ने हमारे जनजीवन, कामकाज के तौर तरीकों को बदला है और साथ ही स्मार्टफोन ने हमारी जीवन लीला को ही पूरी तरह से बदल के रख दिया है। आज कोई भी युवा मोबाइल के बगैर नहीं रह सकता। क्या आपने कभी सोचा कि मोबाइल अब हमारे जीवन में कितना हावी हो गया है? आज मोबाइल दंश हमारे जीवन में एक जहर की तरह फैलता जा रहा है और आने वाले कुछ ही वर्षों में मोबाइल का यदि इसी तरह से उपयोग होता रहा तो मात्र 10 वर्षों में दुनिया के 70% लोग अंधे हो जाएंगे। बात सिर्फ इतनी ही नहीं है, मोबाइल के उपयोग से जो परिस्थितियां उत्पन्न हो रही है वह अपने आप में हैरान करने वाली है। आइए आज को आपको बताते हैं कि स्मार्टफोन के उपयोग से आज पूरी दुनिया में क्या-क्या हो रहा है। आज वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के आंकड़े हैरान कर देने वाले हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन के 2023 की एक रिपोर्ट के अनुसार मोबाइल के उपयोग करने वाले 20% युवा डिप्रेशन का शिकार हो रहे हैं। और यह आंकड़ा और भी हैरान करने वाला है कि कॉलेज के छात्रों में 90% छात्रों को मोबाइल की वजह से स्लीप पैटर्न डिस्टर्ब हो रहा है। अर्थात 100 में से 90 कॉलेज के छात्रों को मोबाइल फोन की वजह से सही से और सही समय पर नींद नहीं आती है। अमेरिकन ऑप्टोमेट्रिक एसोसिएशन के अनुसार डिजिटल आई स्ट्रेन लगभग 58% लोगों को प्रभावित कर रहा है। पीओ रिसर्च सेंटर अमेरिका की रिपोर्ट के अनुसार 2023 में 56% किशोरों ने कहा कि मोबाइल फोन ने उनके व्यक्तिगत संबंधों को नकारात्मक रूप से प्रभावित किया है। आज हर कार्यालय में कर्मचारियों द्वारा मोबाइल फोन का उपयोग करने से 30% तक प्रोडक्टिविटी में कमी हो रही है। अर्थात जिन कार्यालयों में स्टाफ ड्यूटी टाइम में मोबाइल का उपयोग कर रहे हैं उनमें काम में काफी अंतर पड़ रहा है। वे लोग अपने काम को सही से, सही समय पर और सही तरीके से नहीं कर पा रहे हैं। नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के अनुसार 2023 में भारत में साइबर क्राइम के मामले 13% तक बढ़े हैं, क्योंकि जो लोग ज्यादातर समय फोन पर बिताते हैं और लालच में आकर साइबर ठगी का शिकार हो जाते हैं। यही नहीं, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अनुसार हर वर्ष 1.35 मिलियन लोग मोबाइल के उपयोग से सड़क दुर्घटना का शिकार हो रहे हैं। यह बेहद चौंकाने वाले आंकड़े हैं। फिर भी यदि सबसे ज्यादा नुकसान है तो वह है हमारे दिमाग और आंख का। जैसा कि मैंने बताया कि डब्ल्यू एच ओ के अनुसार यदि मोबाइल का उपयोग इसी तरह से होता रहा तो मात्र 10 वर्षों के भीतर 70% दुनिया अंधी हो जाएगी और आने वाले कुछ वर्षों में 100 में से 70 लोगों को चश्मे लग जाएंगे। जेनेटिक प्रभाव के कारण आने वाली पीढ़ी जन्म से ही अंधी हो जाएगी और बहुत ही छोटी उम्र में बच्चे को चश्मे लगाने पड़ेंगे। और इससे भी खतरनाक स्थिति है दिमाग की क्रियाशीलता।
जो कि smart मोबाइल से ज्यादा उपयोग से धीरे धीरे समाप्त हो रही है। इंसान के पास जो सबसे महत्वपूर्ण अंग है वह है उसका दिमाग, जिसकी वजह से वह अपनी कई पीढ़ियों के जीवन का निर्माण करता है। और मोबाइल के उपयोग से हमारे सोचने और विचारने की शक्ति धीरे धीरे समाप्त होती जा रही है। इस बात पर आप स्वयं भी गौर कर सकते हैं कि जब आप या आपके परिवार का कोई सदस्य मोबाइल का उपयोग कर रहा है तो उसे आसपास की कोई भी बात सुनाई तक नहीं देती, और यदि आप घंटा दो घंटा मोबाइल को स्क्रॉल कर रहे हैं तो आप स्वयं तक को भूल जाते हैं। ये सबसे खतरनाक स्थिति है, क्योंकि मोबाइल सीधे तौर पर हमारे दिमाग पर हमला कर रहा है। इसमें कोई दो राय नहीं, यदि मोबाइल का उपयोग दिनों दिन बढ़ता गया तो एक दिन मानव जाति विचारहीन हो जाएगी। आज भी हम अपने आसपास युवाओं को देख रहे हैं। युवाओं में आज विचार क्षमता काफी कम हो गई है, जिज्ञासा कम हो गई है, प्रतिस्पर्धा की क्षमता कम हो गई है। इसके अतिरिक्त मोबाइल स्क्रीन पर बहुत अधिक समय व्यतीत करना विशेष रूप से सोने से ठीक पहले नींद के चक्कर को बाधित कर रहा है, क्योंकि स्क्रीन से निकलने वाली नीली रोशनी मेलाटोनिन के उत्पादन को दबा देती है, जिससे सोने में परेशानी हो जाती है। मोबाइल मोबाइल डिवाइस के अत्यधिक उपयोग से आंखों में दर्द, सूखी आंखें, आंख और आंखों पर तनाव की संख्या बढ़ती जा रही है, जिससे सिरदर्द, दृष्टि संबंधी समस्याएं पैदा हो रही है। साथ ही मोबाइल स्क्रीन के सामने अत्यधिक समय बिताने से व्यक्तिगत संबंध भी खराब हो रहे हैं। लोग एक दूसरे से मिलना जुलना पसंद नहीं कर रहे, बल्कि उन्हें अकेला रहना और अपने मोबाइल के साथ रहना ज्यादा पसंद आ रहा है। कुछ अध्ययनों से पता चलता है कि बच्चों की आवेगशीलता, ध्यान की कमी, आत्मनियंत्रण में कठिनाई की समस्या उत्पन्न हो रही है। मोबाइल का अत्यधिक उपयोग बच्चों का ध्यान उनकी पढ़ाई या होमवर्क से हटाकर उनके शैक्षणिक प्रदर्शन में भी बाधा उत्पन्न कर रहा है। इसके अतिरिक्त जो बच्चे सोशल मीडिया या मनोरंजन के लिए अपने मोबाइल उपकरण पर बहुत अधिक निर्भर रहते हैं, इनमें इंटरनेट की लत की समस्या विकसित हो रही है, जो किसी घातक बीमारी से कम नहीं। सोशल मीडिया का अत्यधिक उपयोग और ऑनलाइन सामग्री के संपर्क में आने से कुछ बच्चों में चिंता तथा निराशा की भावना विकसित होने का खतरा दिन प्रतिदिन बढ़ने लगा है। आज हमें इस भयानक महामारी से अपने आप को तथा आने वाली पीढ़ी को बचाना होगा। मोबाइल स्क्रीन के इस्तेमाल पर उचित प्रतिबंध लगाना अति आवश्यक है। संतुलित जीवन शैली को बढ़ावा देना होगा, जिससे व्यायाम और बाहर खेलना अपने जीवन में शामिल करना होगा और संभावित नकारात्मक प्रभावों को कम करने के लिए अपने बच्चों द्वारा उनके मोबाइल पर देखी जा रही जानकारी और गतिविधियों पर नजर रखनी होगी। इस तरह के कई बदलाव हमें अपने दैनिक जीवन में करने होंगे। क्या आपने कभी यह विचार किया कि आप मोबाइल के बगैर कितने दिन रह सकते हैं या आपके बच्चे कितने दिन मोबाइल के बगैर रह सकते हैं? ये सवाल अपने आप से या अपने बच्चों से जरूर करें। यदि जवाब है एक दिन भी नहीं या बड़ी मुश्किल से एक दिन, तो बुरा ना माने, आपको मोबाइल की लत लग चुकी है और आप एक भयानक बीमारी की चपेट में आ चुके हैं।
आज ही अपने मोबाइल फोन को 24 घंटे के लिए बंद कर दीजिए। यकीन मानिए, कोई पहाड़ नहीं टूटेगा। और इसे अपनी दिनचर्या में जरूर शामिल करें। हर सप्ताह 24 घंटे के लिए अपने आप को मोबाइल फोन से दूर रखिए। आप अपने तथा अपने बच्चों के जीवन में एक नया बदलाव देखेंगे। यदि वास्तव में आप अपने जीवन में अपने आप को या अपने बच्चे को जीवन में आगे ले जाना चाहते हैं तो उन्हें एक बेहतर शिक्षा दे दीजिए। तो Vision India फाउंडेशन के smart education सिस्टम के साथ जुड़कर अपने जीवन का नवनिर्माण कर सकते हैं। Vision India smarteducation system के माध्यम से हर व्यक्ति को अपने जीवन में कैसे आगे बढ़ना है इसकी education दी जाती है, जिसमें आप सीख सकते हैं कई महत्वपूर्ण अध्याय जिनके बिना आपका जीवन अधूरा है, जिसमें आप सीखेंगे मोबाइल एडिक्शन से अलविदा, साथ ही संस्कार शिक्षा, time management, money management, good health, family health, vision, लक्ष्य, फोकस, डेडिकेशन, मोटिवेशन, डिसिप्लिन आदि कई महत्वपूर्ण विषय। यकीन मानिए, यदि आपका जीवन सही दिशा में नहीं चल रहा है तो कहीं ना कहीं लर्निंग की कमी है। सैकड़ों लोग हमारे साथ जुड़कर अपने जीवन की नई शुरुआत कर रहे हैं। आप भी स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल करें और Vision India फाउंडेशन के साथ जुड़कर एक नए भारत का निर्माण करें। हाँ, अपने आप को सप्ताह में एक दिन के लिए मोबाइल फोन से दूर रखें। आज के कार्यक्रम में बस इतना ही। अगले कार्यक्रम में एक और मुद्दे के साथ आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं भारत भारती स्कूल ढालपुर कुल्लू, जिसने जीता है पिछले 50 वर्षों से छात्रों का भरोसा। Smart mobile zone Shangri complex Kullu, जो है smart लोगों की पहली पसंद। ग्लोबल विलेज स्कूल हुरला, यहाँ शिक्षा के साथ साथ आप सीख सकते हैं और भी बहुत कुछ। नारायणा एकेडमी कुल्लू, जहाँ होता है आपके भविष्य का बेहतरीन निर्माण। तमन्ना फैशन, आपके फैशन का सच्चा साथी। और Vision India फाउंडेशन, आओ मिलकर भारत को समृद्ध राष्ट्र बनाएं।